डियर स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं ना? मज़े में है ना? खुश है ना? सब कुछ ठीक है ना? अच्छा लग रहा है ना? तैयारी चल रही है ना? अभी एम टी एस का फॉर्म भरा रहा है, उसको भरिए पहले। इधर सी जी एल का फॉर्म भरा गया, सी एच एस एल का फॉर्म भरा भरा गया, स्टेनो का एग्जामिनेशन भी होना है। तो जब इतनी सारी परीक्षाएँ हमारे सामने आ गई हैं बाबू, तो हम लोग को तैयारी तो तगड़ी करनी होगी, है ना? तगड़ी मतलब समझ रहे हैं ना, बहुत वाली, अच्छी वाली, है ना? जीवन में आए हैं तो जीना ही पड़ेगा, है ना? बस जीना ही पड़ेगा, दैट मीन्स आपको पहले मेहनत करना पड़ेगा, तभी आप सफल हो पाओगे। क्लियर है बाबू? तो हमने जो सीरीज चला रखी है synonyms की, उसको हम लोग कंटिन्यू करते हैं। देखिएगा, पहला वर्ड मीनिंग है बाबू क्लोन। क्लोन मतलब क्या होता है बाबू? मतलब डुप्लीकेट जो कहते हैं ना उसका, है ना? इसका यदि हम साइनो बनाते तो क्या होता बाबू? डुप्लीकेट। क्लियर है ना? रेप्लिका भी इसको बोलते हैं, एकदम हूबहू वैसा ही होना। क्लियर? रेप्लिका। इसके अलावा फैसिमाइल, ये भी आपका साइनो हो जाएगा, है ना? ये देखिए, ये तीनों इसके साइनो हो जाएंगे। इसके अलावा देखिए कॉपी भी इसका साइनो होगा, ठीक है ना बाबू? इसके अलावा देखिएगा वर्ड मीनिंग हमारे सामने और भी आए थे, जैसे ट्रेस, है ना? ट्रेस मतलब क्या हो जाता है बाबू? निशान, है ना? निशान। ट्रेस माने क्या होता है बाबू? निशान। क्लियर? तो इसको हम लोग मार्क कह सकते हैं, है ना? या फिर प्रिंट भी कह सकते हैं। क्लियर है ना? चलिए, इसके अलावा देखिएगा बाबू मेक था। मेक माने क्या होता है? बनाना। क्या होता है बाबू? बनाना। क्या यानी फॉर्म करना, क्या वो दिक्कत है? कंस्ट्रक्ट करना भी इसका साइन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, है ना? चलिए, इसके अलावा देखिएगा बाबू मोल्ड था। मोल्ड मतलब क्या होता है बाबू? सांचा। क्या होता है? सांचा, जिसको डाइस कहते हैं ना आप। इसके अलावा इसको क्या कहेंगे? कास्ट कहेंगे, है ना? मोल्ड भी कह देंगे, ठीक है। तो देखिए हमारा चारों वर्ड मीनिंग का हो गया। हम लोग ऐसे इसका साइनोमेन क्या था? कॉपी। नेक्स्ट वर्ड मीनिंग देखिएगा बाबू हमारे सामने है कंडेन करना। कंडेन करना मतलब होता है, मूल रूप से यदि हम कहें तो इसका मतलब होता है माफ़ कर देना। चलो हम तुमको माफ़ कर दिए, कॉन्डोन कर दिए, ऐसे नज़रअंदाज करना भी हो सकता है, है ना। इसके अलावा इसके साइनो क्या हो सकते हैं बाबू? एक्सक्यूज, है ना? एक्सक्यूज एक साइनो हो जाएगा, एब्जॉल्व एक साइनो हो जाएगा, क्या एब्जॉल्व एक साइनो हो जाएगा। इसके अलावा एक्यूट एक साइनो हो जाएगा, क्या ये देखिए ये तीनों इसके साइनो हो जाएंगे, क्लियर है ना। इसके अलावा फॉरगिव करना भी तो इसका साइनो हो जाएगा बाबू, क्लियर है ना। चलिए इसका देखिएगा हमने फॉरगेट टर्म देखा, फॉरगेट टर्म में क्या होता है बाबू, भूल जाना, है ना, क्या हो जाना, भूल जाना, है ना। इसको हम लोग साइनो करें तो क्या हो जाएगा, डिल्यूड, क्लियर, या फिर बेबिल्डर, है ना, बेबिल्डर मतलब ही होता है भूल जाना, क्लियर। चलिए इग्नोर मतलब क्या होता है बाबू, नज़रअंदाज करना, है ना, सॉरी नज़रअंदाज करना, क्लियर। तो नज़रअंदाज करने के लिए आपके पास साइनो क्या हो जाएगा, नेग्लिजेंस करना, है ना, क्लियर। चलिए इसके बाद देखिएगा ओवरलुक है, ओवरलुक मतलब क्या होता है, उपेक्षा करना, क्या होता है बाबू, उपेक्षा करना, है ना, उपेक्षा करना। तो इसके लिए साइनो आपके पास क्या है बाबू, तो कनाइव, ये देखो आप, है ना, एकदम सही जा रहा है ना हम लोग का वर्ड मीनिंग। चलिए तो हम लोग यहाँ पर मेरा साइनो हो चुका है फॉरगिव करना, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखिए बाबू हमारा है कैमोफ्लेज। कैमोफ्लेज मतलब हिंदी जब तुम बोलते हैं ना तो इसको कहते हैं छद्मवेश, है ना, छद्मवेश, क्लियर। क्लॉक वेल गाइज, देखो इधर सी एल ओ ए के इसका साइन हो गया, वेल वी आई एल, क्लियर, या फिर गाइज, ये देखो आप, ठीक है, ये सभी इसके साइन हो गए। इसके अलावा डिस्गाइज भी इसका साइन हो गया, क्लियर है ना। चलिए कवर करना मतलब क्या होता है बाबू, छिपाना। वास्तव में हम लोग इसको छिपाना ही कहेंगे, है ना, यानी इसको हम लोग कह सकते हैं कि सप्रेस कर देना, सप्रेशन, क्या सप्रेशन इसका साइन हो सकता है, या अलावा है रिजर्वेशन, क्या बाबू रिजर्वेशन, क्लियर, या फिर हाइड कर देना भी इसका हो जाएगा, क्लियर। देखिए डेमोन्स्ट्रेशन, डेमोन्स्ट्रेट माने पहचानना होता है, तो रिकॉग्नाइज इसका देखिएगा साइनो हो जाएगा, क्लियर है ना। इसके अलावा देखिएगा फैब्रिक, फैब्रिक मतलब क्या होता है, कपड़े, क्लियर। फैब्रिक मतलब क्या होता है बाबू, कपड़े, इसको हम लोग टेक्सटाइल कह सकते हैं, ठीक है ना, टेक्सटाइल। इसके अलावा वेफ्ट मतलब ही होता है कपड़े, क्लियर। बहुत सारे ऐसे गारमेंट्स होता है, क्लोथिंग होता है, अटायर होता है, लेकिन जो नया है उसको हम दे रहे हैं, ठीक है। चलिए देखिए बाबू हम लोग के सामने आ गया, आ गया, आ गया। देखिए विद्यार्थियों, PRATIYOGITA ENGLISH CLASSES के बैनर तले मैं v.n.deshmukh, क्लियर है, मैं v.n.deshmukh आप सभी के लिए ये वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आप आने वाली परीक्षाओं में बड़े ही तगड़े रूप में उभर कर सामने आए और रिजल्ट तक पहुँचे। चलिए देखते हैं बाबू हमारे सामने है कंकरेंस। कंकरेंस मतलब वास्तव में होता है सहमति, है ना, हम मैथमेटिकल अभी बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो कंकरेंस मतलब होता है सहमति, जिसको हम लोग कन्वर्जेंस भी कर सकते हैं।
क्या कह सकते हैं बाबू, कन्वर्जेंस भी कह सकते हैं। इसके अलावा एक्सेप्टेंस भी कह सकते हैं। क्लियर, ये देखिए आप, क्लियर है ना, एक्सेप्टेंस भी कह सकते हैं। इसके अलावा आपके साइनो भी हो गया, एग्रीमेंट में सहमति। क्लियर, अब दूसरे शब्दों का भी देख लेते हैं। करेंसी मतलब क्या होता है, मुद्रा, हम इसको मन नहीं कहते तो कोई दिक्कत है क्या, नहीं ना। चलिए, अकरेंस मन होता है घटना, है ना, यानी इसको इंसिडेंट कह देते हैं तो कोई दिक्कत है नहीं ना, या फिर इवेंट कह देते हैं तो कोई दिक्कत है नहीं। देखिए कंक्वेस्ट माने क्या होता है बाबू, अनुरोध। क्लियर, कॉन्क्वेस्ट है, कॉन्क्वेस्ट मतलब अनुरोध, ठीक है, ऐसे झंझट भी कहते हैं, ठीक है, अनुरोध। इसको देखिएगा साइनों के तौर पर क्या हो जाएगा बाबू, रिक्वेस्ट है ना, रिक्वेस्ट या अर्ग, ये दोनों इसके साइनो होंगे। चलिए, तो हमने देखा कि कंकरेंस का सहमति, एग्रीमेंट। अगला था हमारा बाबू कीज। कीज, कीज मतलब होता है समाप्ति, है ना, है ना, स्टॉप कर देना, रोकना, ठीक है ना, फिनिश या फिर एंड। क्लियर है ना, तो स्टॉप ही हो जाएगा साइनो बाबू, ठीक है ना। इसके अलावा देखिए हमारे सामने दिया गया था लैप्स, ठीक है ना, लैप्स मतलब क्या होता है बाबू, चूक, ठीक है ना, लैप्स मतलब चूक। क्लियर, तो डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, क्लियर, ठीक है, डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, या मफ भी कर सकते हैं, ये दोनों का मतलब हो गया चूक। क्लियर, इसके अलावा आपके सामने क्लोज दिया गया था, क्लोज मतलब क्या होता है, इसको यदि हम दूसरे वे में लें तो क्लोज माने होता है नज़दीक। क्लियर, नज़दीक को हम लोग क्या कर सकते हैं, नियर कह सकते हैं, है ना, या फिर नाई कह सकते हैं, ये दोनों मतलब क्लोज होता है। अरेस्ट करना, है ना, मतलब ग्रैब कर लेना, कैच कर लेना, है ना, अरेस्ट करना मतलब होता है गिरफ्तारी। क्लियर है ना। इसके अलावा क्या हो जाएगा बाबू, कैप्चर कर लेना, क्या कोई दिक्कत नहीं है, हिंदी जान लीजिएगा, गिरफ्तारी। क्लियर, लिखा हुआ समझ में आ रहा है ना बाबू। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हमारा फिर से एक बार आया है कीज। कीज मतलब क्या हो गया, स्टॉप करना। क्लियर है ना। चलिए बिगिन था, बिगिन माने स्टार्ट, शुरुआत करना, इनिशिएट करना, क्या कोई दिक्कत है क्या, नहीं ना। चलिए क्रिएट करना था, क्रिएट करने है मतलब क्या होता है बाबू, मेक करना, बनाना, है ना, मेक करना या फिर फॉर्म करना। क्लियर है। चलिए डल मतलब डम्प हो गया, क्लियर, या फिर रिसेन, रिसेसिव कैरेक्टर के जो लोग होते हैं उसे हम लोग डल कहते हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखिएगा बाबू, आ गया आ गया आ गया। देखिएगा कैंसल करना, कैंसल करना मतलब क्या होता है बाबू? रद्द करना होता है ना, रद्द करना। कैंसल करना का मतलब क्या होता है? रद्द करना, ठीक है। साइनो क्या क्या हो सकते हैं बाबू? इरेडिकेट, क्या हो सकते हैं? इरेडिकेट, क्लियर। इसके अलावा क्या हो सकता है? एब्रोगेट, है ना, एब्रोगेट, ये भी साइनो हो सकता है, क्लियर है ना बाबू। चलिए इसके अलावा आपके पास टर्म दिया गया था एबोलिश, ये देखिए इसका साइनो हो जाएगा, क्लियर। इसके अलावा देखिएगा हमारा अप्रूव दिया था, अप्रूव, अप्रूव मतलब क्या होता है? मंजूरी देना, ठीक है ना, मंजूर करना, है ना, मंजूर करना। देखिएगा ये देखिएगा फेवर करना, अप्रोवेट करना, क्या हो जाएगा? फेवर करना, अप्रोवेट करना, है ना। चलिए नेक्स्ट देखिएगा बाबू हमारे सामने आया है अप्रोवेट के बाद अलाउ करना, ठीक है ना, वही हो जाएगा, ब्रेक मैंने तोड़ देना, क्लियर। चलिए अगला देखिएगा बाबू चेंज, हमारे सामने जो टर्म आया है वह है चेंज। चेंज करना मतलब क्या होता है बाबू? <clears throat> बदलना, है ना। चेंज करना मतलब क्या होता है बाबू? बदलना, है ना। चेंज करना मतलब क्या होता है? बदलना। तो हम लोग साइनो क्या ले सकते हैं? मॉडिफाई करना या फिर क्या हो जाएगा? ट्रांसफॉर्म करना, क्लियर है ना। ये दोनों का मतलब क्या हो गया? बदलाव, क्लियर। अब इसके बाद देखिएगा हम लोग के पास टर्म आया है अल्टर, इसका भी मतलब होता है चेंज करना। अगला है रिन्यू करना, रिन्यू करना मतलब होता है नवीनीकरण करना। क्या बाबू? नवीनीकरण करना, ये देखो आप, नवीनीकरण करना यानी नोवेशन इसका हो जाएगा, है ना, नोवेशन, ठीक है। या रिफर्बिश समझते हैं आप, ये टर्म आजकल खूब आता है। रिफर्बिशमेंट मतलब होता है फिर से सुधार के पेश करना, जैसे मोबाइल वोबाइल को देखिए रिफर्बिश मोबाइल आता है। चलिए अगला देखिएगा रिव्यू, रिव्यू मतलब होता है समीक्षा, क्लियर है ना, समीक्षा। इसके अलावा है रिपीट करना, रिपीट करना मतलब क्या हो गया? दोहराना, जिसको हम लोग इंकौर करना भी कहते हैं, माने दोहराना, क्लियर है ना। चलिए देखिए बाबू बहुत जो इजी वाले टर्म आ रहे हैं ना उनका हम साइनो नहीं दे रहे हैं, वो आप जानते हो इसलिए। जैसे अगला देखिएगा कोमोशन, कोमोशन माने होता है शोरगुल, कोमोशन मतलब होता है बाबू शोरगुल, क्लियर है ना, कोमोशन माने शोरगुल। तो इसके साइनो क्या क्या हो सकते हैं बाबू? देखिएगा क्लैमर इसका साइनो हो जाएगा, क्लैमर, है ना। इसके अलावा फ्लरी, फ्लरी, है ना। चलिए फ्लरी आपका साइनो हो गया। इसके अलावा कॉमोशन का साइनो डिस्टर्बेंस भी हो जाएगा जो आपको दिया गया था, क्लियर। इसके अलावा देखिएगा हमारे पास टर्म है चीयर। चीयर माने क्या होता है बाबू? जयकारा लगाना, है ना। चीयर माने होता है जयकारा, क्लियर। तो इसको हम साइनो के तौर पर देंगे तो क्या हो जाएगा बाबू? एक्लेम करना, क्लियर। ये देखो आप, क्लियर। इसके बाद देखिएगा इम्बैलेंस। इम्बैलेंस मतलब क्या होता है? असंतुलन, है ना। इम्बैलेंस मतलब क्या होता है बाबू? असंतुलन। इसके लिए आप साइनो के तौर पर क्या ले लोगे? मिसमैच, है ना। द मिसमैच है जो सटीक इसका हो जाएगा साइनो। चलिए देखिएगा डिस्टर्बेंस तो हो ही गया। मूवमेंट माने होता है आंदोलन, है ना, आंदोलन। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं बाबू? कैंपेन कर सकते हैं, है ना, कैंपेन भी कर सकते हैं। ये मेरा इसका साइनो हो जाएगा, क्लियर। चलिए तो इसका साइनो आपको मिल गया है। कमोशन का मतलब हो गया डिस्टर्बेंस, क्लियर। चलिए देखिए हमारे सामने आ गया है नेक्स्ट वर्ड मीनिंग क्या है? कल्मिनेशन, क्लियर है ना। हमारे सामने जो वर्ड मीनिंग आया है वो है कल्मिनेशन। कल्मिनेशन में होता है पराकाष्ठा, पराकाष्ठा, है ना, जिसको हम लोग अपेक्स भी कर सकते हैं, जेनिथ भी कर सकते हैं, क्लियर, या एपोजी भी कर सकते हैं, क्लियर। ये सभी इसको साइनो हैं। इसके अलावा हमारे पास भी टर्म दिया गया था जिसको हम लोग क्लाइमेक्स कर देते हैं, ठीक है। चलिए तो ये तो हो गया कल्मिनेशन का साइनो, पूरा पता चल चुका है हम लोग को। इसके अलावा देखिए कंक्लूजन माने क्या होता है बाबू? निष्कर्ष, है ना, है ना, जिसको हम लोग कह सकते हैं रिजल्टेंट, है ना, रिजल्टेंट इसका साइनो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं ना है। चलिए इसके अलावा देखिए हमारे पास टर्म दिया था अवाइस मतलब होता है पताल, है ना, पताल को हम लोग साइनो देंगे तो क्या हो जाएगा? हेड्स, हेड्स मतलब होता है पताल, क्लियर। एक देखिए कल्टीवेशन माने क्या होता है बाबू? कल्टीवेशन में होता है खेती, है ना, इसको फार्मिंग भी कर सकते हैं हम इसको, है ना, फार्मिंग कर सकते हैं, प्लॉइंग कर सकते हैं, क्लियर है ना। ये सभी इसके साइन हो गए, ठीक है ना। चलिए आ गया, आ गया, आ गया। देखिएगा हमारे सामने टर्म फिर से आ गए हैं, ठीक है, वो देखिएगा क्या आया है, ठीक है, कोडल, क्या है बाबू? कोडल, ठीक है ना, कोई दिक्कत है इसमें क्या? कोडल में सुरक्षा करना, है ना, कोडल मतलब क्या हो गया बाबू? सुरक्षा करना। कोडल मतलब क्या हो गया? सुरक्षा करना, यानी कि प्रोटेक्ट करना, कोई दिक्कत नहीं है। प्रिजर्व करना, क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। कसेट करना, ये देखो आप, ये सभी इसके साइनो हो गए। क्लियर? तो हमारा ये प्रोटेक्ट डायरेक्ट मिल भी गया है। ऐसे ही हमारे पास एक टर्म था हडल। हडल मतलब क्या होता है बाबू? ढेर लगाना। ये देखो आप, हडल मतलब क्या होता है? ढेर लगाना। क्लियर ना? तो आपके पास देखिए इसके साइनो क्या हो सकते हैं बाबू? पाइल करना, है ना, या फिर हीप करना, है ना। हीप मतलब क्या होता है? ढेर लगाना। चलिए देखिएगा सेटिस्फाई, सेटिस्फाई तो आप समझते हैं, हैं संतुष्टि, है ना, संतुष्टि, है ना, संतुष्टि इसको कहेंगे। तो इसके लिए साइनो क्या हो जाएगा बाबू? पैम्पर। क्लियर? पैम्पर या फिर टिकल भी कह सकते हैं, है ना। चलिए तो सेटिस्फाई का भी हो गया। अब देखिएगा प्रोटेक्ट तो इसका साइनो है ही। अगला है चीट करना, फ्रॉड करना जिसको हम लोग कहते हैं, है ना, धोखेबाजी करना। क्लियर है ना, या डिसेप्शन, या फिर क्या हो जाएगा बाबू? डिसेप्शन। क्लियर है ना। चलिए नेक्स्ट वर्ड मीनिंग देखते हैं बाबू, कंटेक्रस। क्लियर? कंटेक्रस देखिएगा, कंटेक्रस है, कंटेक्रस मतलब क्या होता है बाबू? आप थोड़ा सा अपने भी करके देखा करो। झगड़ालू प्रवृत्ति के जो लोग होते हैं ना, उससे हम लोग कंटेक्रस कहते हैं। क्लियर? साइनो क्या क्या हो सकते हैं? ग्रॉची, ठीक है, पीविस, है ना, ग्रॉची या पीविस हम कह सकते हैं। क्लियर? तो इसके लिए और भी साइनो हमारे सामने जो दिया गया है वो कल्सम होगा। ठीक है, कैंसरस मतलब जो कैंसर से ग्रसित है। फिरोसियस मतलब क्या होता है बाबू? जो ब्रूटल टाइप आदमी है, है ना, थोड़ा बदमाश टाइप होता है ना। फायर्स, ये दोनों इसके साइनो हो गए। क्लियर? क्वेल्सम तो जान ही गए, इसका साइनो है। अगला है फिसिपेरस, है ना, फिसिपेरस मतलब होता है फिजूल खर्ची। क्या होता है बाबू? फिजूल खर्ची। क्लियर? फिजूल खर्ची को एक्स्ट्रावेजेंट भी कह दें, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो एक्स्ट्रावेजेंसी लिखना पड़ेगा ना। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कोलोजल मतलब क्या होता है बाबू? कोलोजल मतलब होता है विशाल। क्या होता है बाबू? विशाल। कोलोजल मतलब होता है विशाल। साइनो के तौर पर लिया जाए तो मैमोथ हो जाएगा। क्लियर है ना, मैमोथ हो जाएगा या फिर लार्ज हम कह देते हैं। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। गिगेटिक भी इसका साइनो है। कलरफुल तो आप समझते हैं, ब्यूटीफुल, नाइस, ठीक है, ये सब हैंडसम। अगला फैंटेस्टिक है। फैंटेस्टिक में मतलब होता है बहुत अच्छा, क्लियर, गुड, ठीक है, बेस्ट हम बोलेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए बाबू, हमारे सामने आया है काउंटरफिट। क्या है बाबू? काउंटरफिट, है ना। काउंटरफिट मतलब होता है नकली, है ना, नकली, यानी इसको हम लोग कहते हैं डुप्लीकेट, ठीक है, या बोगस, है ना, या फिर क्या कह सकते हैं बाबू, फ्रॉड, है ना। साइनो के तौर पर हमको क्या मिलेगा बाबू इसमें बताओ आप, फेक मिलेगा ना, ठीक है ना। तो इसका साइनो तो फेक मिल चुका है हम लोग को। इसके अलावा देखिए कांस्टेंट जो अनवेरिएबल हो गया, इनवेरिएबल जिसको हम लोग कहते हैं, जो कभी बदले ना, एकदम फिक्स हो गया, है ना, यानी इसको हम लोग ये भी कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर। इसके अलावा अननोन था जिससे लोग नहीं जानते हैं, अननेम्ड कर सकते हैं, है ना। चलिए अनफेमस भी कर सकते हैं। बाइस्ड है, बाइस्ड मतलब क्या होता है, वह झुका हुआ, जिसको हम लोग स्लॉपिंग भी कह देते हैं, है ना। इंक्लाइनेशन भी कर सकते हैं। क्या बाबू कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना, तो जब नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। चलिए इसका साइनो ये था। चलिए अब हमारे सामने जो टर्म आया है वो है कंसेंसस, है ना, एकमतता होना। इसका मतलब क्या होता है, एकमतता होना। देखिए एकमतता होना, है ना, यूनानिमिटी इसका सबसे बेस्ट साइनो है, ठीक है ना। ये देखिए दिया हुआ भी था, है ना, एकमतता का। इसके अलावा हारमोनी भी हो सकता है, क्या बाबू, हारमोनी भी हो सकता है और यूनिटी भी हो सकता है। कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना। चलिए देखिए क्या इक्वानिमिटी मतलब होता है समभाव, है ना, समभाव माने सेमनेस जिसको हम लोग कह सकते हैं। चलिए अगला था मैग्नानिमिटी, है ना, जिसको विशालता कहते हैं बाबू, है ना, विशालता, क्लियर। तो आपके पास इसका क्या हो जाएगा, बाउंटी, क्लियर। चलिए अगला देखिएगा बाबू प्रॉक्सिमिटी माने निकटता होता है, जिसको इम्पेंडेंस कहते हैं। ये देखो आप, निकटता, है ना, इम्पेंडेंस, क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आ गया है हमारे सामने सर्कुटस। पहले फिर से बोलते हैं, मैं V.N.Deshmukh आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं। यदि आप अपने करियर को SSC, IBPS, air force, CDS, NDA, IB, FCI और एमबीए इस तरह की जितनी परीक्षाएं उन सभी में बनाना चाहते हैं बाबू, तो आपको मेरा सहयोग अपेक्षित है, ठीक है ना। इसमें यहाँ पर देखिएगा हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को लिया है जिसमें हम लोग synonyms कर रहे हैं। इसके अलावा आपको डेली कॉमन एरर का 25 क्वेश्चन का सेट, 30 क्वेश्चन का सेट रिलीज किया जा रहा है, उसको भी आप देखें और इसको देखें ताकि आप वर्ड मीनिंग के तौर पर मजबूत हो जाएं। क्लियर है ना बाबू? तो देखिएगा हमारे सामने जो वर्ड मीनिंग आया है वो है सर्कुटस। क्लियर? सर्कुटस मतलब होता है घुमावदार, है ना। क्या होता है बाबू? घुमावदार। क्लियर? साइनो के तौर पर यदि लें तो हमारा क्या हो जाएगा? डेवियस। क्लियर? इसके अलावा क्या हो जाएगा? फोर्चस। क्लियर? चलिए शॉर्ट है, शॉर्ट मतलब होता है कम, माने लेस या फिर लो। क्लियर? साइनो यदि इसकी बात की जाती तो क्या हो जाता बाबू? राउंड अबाउट, है ना। चलिए अगला था सर्कुलर माने गोल जिसको हम कहते हैं, और डिफरेंट मतलब होता है जो अलग होता है। क्लियर? ज़्यादा नहीं था इसीलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए हमारा है कैजुअल। कैजुअल मतलब होता है चापलूसी करना, है ना, चापलूसी करना, है ना, ठीक है, जिसको हम लोग फ्लैटरिंग भी कहते हैं। डायरेक्ट इसमें फ्लैटरिंग दे ही दिया था। क्लियर? इसके अलावा क्या हो सकता है बाबू? ब्लार्नी करना। क्लियर? देखो आप, ये देखो, ये देखो आपके पास आ गया। इसके अलावा इनविजिबल करना, I N V E I G L E. Clear है? चलिए नेक्स्ट देखिएगा हमारे सामने आ रहा है इंसिस्ट करना। इंसिस्ट मतलब होता है जिद करना, है ना। इम्पोर्चुन करना हो जाएगा जिद करना, ये देखिए। क्लियर? चलिए अगला था परसुएड करना, माने राजी करना। परसुएड करना मतलब क्या होता है बाबू? राजी करना, है ना। साइनो क्या हो जाएगा बाबू? कॉक्स। ठीक है, क्लियर? नॉर्मल इतना ही रखते हैं। चलिए इसके बाद देखिएगा रिकमेंड करना मतलब एडवाइस करना, ठीक है। इसके अलावा क्या हो जाएगा? पिटीशन करना, जिसको हम लोग अनुशंसा कहते हैं, है ना, अनुशंसा। क्लियर? चलिए तो आपका साइनो मिल चुका था। कैजुअल का क्या हो जाता है बाबू? साइनो हमारा बताइए, फ्लैटर। क्लियर? आगे बढ़ते हैं।
आ गया, आ गया, आ गया। फिर से बाबू मैं v.n.deshmukh आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं। जो विद्यार्थी हमारे आने वाली परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, बेस्ट वे में तैयारी करना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए ये वीडियो प्रोवाइडेड किया गया है। आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जितने भी मित्र हैं ना बाबू, उन सभी को इससे जुड़ने का मौका दें। क्लियर ना? अगला देखिए बाबू, कंजर्वेशन। कंजर्वेशन है हमारे सामने। कंजर्वेशन का मतलब क्या होता है बाबू? संरक्षण। क्या होता है? संरक्षण। क्लियर है ना? या साइनो के तौर पर यदि बात किया जाएगा तो प्रोटेक्शन है ना, प्रोटेक्शन हो जाएगा, या फिर प्रिजर्वेशन तो दिया हुआ ही है, क्लियर है ना, या केयर हुई हो जाएगा। क्लियर है ना? चलिए इसके अलावा देखिए रेस्पिरेशन, सांस लेना, ब्रीदिंग से रिलेटेड है, है ना, ब्रीदिंग। करेक्शन, सुधार, जिसको हम लोग रिफॉर्म कहते हैं, ठीक है। कंफ्यूजन माने होता है डायलेमा, जिसको हम लोग डायलेमा कहते हैं, क्लियर है ना। या फिर एडो की स्थिति को भी हम लोग क्या कहते हैं, कंफ्यूजन कहते हैं। अगला देखिएगा बाबू हमारे सामने है कंग्रीगेशन। कंग्रीगेशन माने होता है मंडली। क्या होता है बाबू? मंडली। तो इसके साइनो क्या हो जाएंगे बाबू? कंग्रीगेशन के असेंबली हो जाएगा। प्रार्थना करते थे तो ढेर सारे लोग एक साथ खड़ा होते थे ना हम लोग, असेंबली। इसके अलावा गैदरिंग, क्या हो गया बाबू? गैदरिंग। क्लियर है ना? चलिए ये दोनों इसके साइनो हो गए। क्लियर। इसके साइनो और भी हो सकते हैं, क्या हो सकता है देख लीजिएगा, जो इसी में दिया गया है डायरेक्ट वो देखिएगा क्या है। तो कंग्रीगेशन को हम लोग यदि मीटिंग कहेंगे तो कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना। चलिए अगला कंसंट्रेशन में होता है सांद्रता। कंसंट्रेशन मतलब होता है सांद्रता, लेकिन हम लोग यहाँ एकाग्रता का सेंस रखेंगे। क्लियर। चलिए है ना। और इसके अलावा देखिएगा बाबू डिस्कशन है। डिस्कशन मतलब डिबेट हो गया, बहस जिसको कहते हैं, है ना, बहस, जिसके लिए डिबेट हो गया आपका साइनो, क्या डिबेट हो गया। इसके अलावा कन्वर्सेशन भी हो सकता है, है ना। चलिए ये देखिए आप नेक्स्ट ये देखिएगा जजमेंट, न्याय जिसको हम लोग कहते हैं बाबू, है ना, न्याय कह सकते हैं, डिसीजन कह सकते हैं, निर्णय। क्लियर है ना। इसके अलावा हम इसको क्या कह सकते हैं, वर्डिक्ट भी कह सकते हैं बाबू, है ना। चलिए आगे देखिएगा हमारे सामने जो आया है वो है डेसीमेटेड। क्या है बाबू? डेसीमेटेड। डेसीमेटेड मतलब क्या होता है जी? डेसीमेटेड मतलब होता है समाप्त कर देना या बर्बाद कर देना। हम इसको बर्बाद कर देते हैं। क्लियर, बर्बाद करना। क्लियर, तो बर्बाद करना है तो इसके लिए साइनो क्या हो जाएगा, एनिहिलेटेड करना, ये देखो इनहेलिटेड करना, इरेडिकेटेड करना, क्लियर, इरेडिकेटेड करना, है ना। चलिए और क्या हो सकता है बाबू, डैमेज करना, डिस्ट्रॉय करना दिया गया है तो हम इसको डिस्ट्रॉयड ही ले लेते हैं। क्लियर, कैप्चरिंग समझते हैं, ग्रैबिंग समझते हैं ना, ग्रैबिंग, अरेस्ट करना जो हुआ था अभी थोड़ा देर पहले, वरिड में टेंस होना, है ना, टेंशन में होना, क्लियर है ना। चलिए तो आज देखिए बाबू हमने फिर से क्या किया है, तो पच्चीस, पच्चीस, सॉरी, बीस क्वेश्चन का जो हमारे पास सेट आता था, क्लियर है ना, कि हम लोग बीस क्वेश्चन का सेट कर रहे हैं रेगुलरली, ठीक है, उसको हमने कंप्लीट किया है। याद करिएगा बाबू, ये PRATIYOGITA ENGLISH CLASSES के बैनर तले मैं v.n.deshmukh, है ना बाबू, मैं v.n.deshmukh आप सभी विद्यार्थियों को ये वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसमें हम लोग synonyms कर रहे हैं, है ना। ये हमारे किसी भी एसएससी की परीक्षा के प्री हो या मेन हो, है ना, उसका सबसे मुख्य हिस्सा होता है। क्लियर है ना। यदि ये तैयार नहीं है तो समझो आपने एसएससी की तैयारी या बैंकिंग की तैयारी जो भी होती है ना, या फिर किसी भी परीक्षा की तैयारी वास्तव में की ही नहीं। क्लियर है ना। तो की ही नहीं तो की ही नहीं में मत फंसिए, पढ़िए, मेहनत कीजिए। क्लियर है ना। और कोई दिक्कत तो नहीं है। अच्छा लग रहा है ना बाबू, मज़ा आ रहा है ना। जब अच्छा लग रहा है, मज़ा आ रहा है तो प्लीज़ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है ना। कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है बाबू। खुश रहिए, अच्छे से रहिए, ठीक है। और मिलते हैं हम लोग बाबू नेक्स्ट वीडियो में।